नासिक में दिंडोरी से निकला किसानों का लॉन्ग मार्च, जो कि अपनी विभिन्न मांगों को लेकर मुंबई की तरफ कूच कर रहे थे, 16 मार्च को यहाँ पर इस वासिंद के इस मैदान पर रुके हुए थे। और 16 और जब गुरुवार को सरकार के साथ मीटिंग हुई और सरकार ने आश्वासन दिया कि सभी मांगों की मांग मांगे मान ली जाएगी, तब से मोर्चा यहीं पर रुका था। इस बात का इंतजार कर रहा था कि सरकार ने दावा तो कर दिया, वादा तो कर दिया, लेकिन क्या वो वादे पूरे भी किए जाएंगे, अमल पर लाए जाएंगे या नहीं लाए जाएंगे। और अगर अमल पर नहीं लिए जाते हैं तो फिर से यहाँ से जो किसानों का मोर्चा है वो एक बार मुंबई की तरफ कूच करेगा। लेकिन आज हम देख रहे हैं कि दोपहर 12 बजे मोर्चा जो है वो समाप्त कर दिया गया, आंदोलन समाप्त कर दिया गया, क्योंकि ऐसा लगने लगा है कि ज़मीनी स्तर पर जैसे हम देख रहे हैं कुछ सरकारी कर्मचारी हैं ऐसे अलग-अलग जगहों पर जहां पर ज़रूरत है सरकारी कर्मचारियों ने पहुंचकर जो ज़रूरी कानूनी कार्रवाई करनी है, जो उनकी मांगे थी, जो उसको का, जो कागज़ों पे लाना है, उसकी शुरुआत कहीं ना कहीं से कर दी थी। जो मोर्चे का नेतृत्व कर रहे थे इस मोर्चे का पूर्व विधायक और भारतीय कम्यूनिस्ट पार्टी के नेता जे पी गावित, वो फिलहाल उन्होंने घोषणा की और सभी जो यहाँ पर किसान जमा थे उनको बसों के जरिए, दूसरी गाड़ियों के जरिए और रेलगाड़ी के जरिए भी वहाँ पर छोड़ने के लिए चले गए हैं। लेकिन फिलहाल हमारे साथ बात करने के लिए उनके बेटे हैं इंद्रजीत गावित, जो कि इस मोर्चे में पहले दिन से शामिल थे और पूरी व्यवस्था देख रहे थे, यानी पिता जो है मोर्चे का नेतृत्व कर रहे थे और ये उसकी व्यवस्था देख रहे थे। इंद्रजीत, आप लोगों ने दावा किया था कि जब तक 4 दिन का अल्टीमेटम किया दिया था कि जब तक दिखेगा नहीं, ज़मीन पे काम होता नहीं दिखेगा, हम वापस नहीं लेंगे, लेकिन आज आप लोगों ने मोर्चा आंदोलन वापस ले लिया और सभी किसानों को हम देख रहे हैं कि भेज भी दिया गया। तो आप लोग को भरोसा हो गया सरकार काम करेगी?
अभी जो गवर्नमेंट ने यहाँ किया वादा किया था कि जो आश्वासन दिया है वो असेंबली में उसका अमल करेंगे, तो हमने देखा कि नासिक ज़िले में हर एक तहसील में कलेक्टर या डिप्टी कलेक्टर और तहसीलदार सब मिलके तालुका में घूम रहे हैं, सब मीटिंग वगैरह लेके वहाँ का जो तलाटी है उनके माध्यम से सब जो सात बारह का सवाल है या घरकुल का सवाल है, जो जो बिजली का सवाल है वो सब दिख रहा है। तो अभी गांव से फ़ोन आने लगे कि अभी यहाँ तहसीलदार आए हैं, यहाँ तलाटी आ गए हैं, ऐसा कर रहे हैं वैसा कर रहे हैं, फॉरेस्ट के लोग आ रहे हैं और सब मतलब काम जो है वो नीचे चालू होने की शुरुआत अभी हो गई है।
ओके
तो हमें गांव से पता चला, प्रशासन से नहीं, गांव से पता चला।
जी, अच्छा,
और हमारी मांग थी कि अभी आश्वासन से हम संतुष्ट नहीं हैं, हमें अमल चाहिए।
हम्म, हाँ,
जो भी हमने मांग रखी है गवर्नमेंट ने मानने की है उसका अमल गांव तक होना चाहिए। अभी अमल जो है अभी वो चालू हो गया है, इसलिए हमने जो अभी ये लॉन्ग मार्च था अभी ये यहाँ बंद कर दिया है।
बंद कर दिया आप लोगों ने, आंदोलन खत्म कर दिया, क्योंकि कहीं ना कहीं भरोसा लगा कि अमल हो रहा है, सरकार काम कर रही है।
हाँ, ख़त्म। हाँ, भरोसा लगा। हाँ,
लेकिन ये भरोसा जो है पूरे सभी जो किसान मोर्चे में शामिल थे सभी को हुआ कि खाली नेतृत्व को हुआ?
हाँ,
क्या वो अपनी मर्जी वो आसानी से चले गए, मान गए, उनको लगा कि हाँ वाकई में मान सरकार काम कर रही है?
नहीं, और नेतृत्व को नहीं लगा, सब जो किसान थे उनको लगा, हर एक तहसील से उनको उनको फ़ोन आने लगे, अरे हमारी तहसील में अभी ये तहसीलदार आए हैं, बीडीओ आए हैं, अभी अभी ये काम कर रहे हैं।
हाँ। हाँ। जी। जी।
ऐसा गांव से वो इस आंदोलन के किसानों को फ़ोन आया और वो किसानों ने बताया। हमने भी उनको पूछा, अरे अभी गांव में कुछ कार्रवाई चल रही है क्या?
जी।
तो किसानों ने बताया, जो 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 गांव के गांव में तहसीलदार वहाँ कार्यवाही कर रहा है, वहाँ के गांव के लोगों ने अभी यहाँ बताया कि अभी चल रहा है, ऐसा तहसीलदार आया है, बीडीओ आया है और जो जो किसान का जो प्रश्न था उस पर हल निकलना अभी चालू हो गया, ऐसा यहाँ के किसानों ने बोला।
हम्म। जी।
और बाद में जो अपना यहाँ लॉन्ग मार्च का लीड करते का जो कर रहे हैं कॉमरेड जे पी गावित, उन्होंने अभी यहाँ घोषणा की कि अभी नीचे अमल हो रहा है और अभी हमें ये लॉन्ग मार्च यहाँ रुकवा देना चाहिए।
हाँ।
और वो भी उन उसके साथ ये भी कहा लोगों को, छः महीने तक हम देखेंगे अच्छी तरह से अमल का जो है बेनिफिट किसानों को होना चाहिए, नहीं तो फिर हम कुछ ना कुछ सोचेंगे, ऐसा करके कॉमरेड जे पी गावित ने कहा है।
अच्छा। जी, यही एक सवाल है क्योंकि एक कमेटी बैठी बनाई गई है, समिति, जिसमें कैबिनेट मंत्री भी होंगे, आपके पिता जे पी गावित भी होंगे, विधायक विनोद कोल भी होंगे, हाँ वो भी उसमें होंगे, निकोले वो भी उसके अंदर होंगे, लेकिन एक महीने बाद उसकी रिपोर्ट आएगी, तो तब तक इंतजार करना चाहिए था, ऐसा लगा आपको?
हम्म, हाँ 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 निकोले, हाँ हाँ निकोले, हाँ, हाँ। तो अभी जो पूरा महाराष्ट्र में जो वन पट्टे का सवाल है उस पर वो समिति गठित की है।
हाँ। हाँ।
तो समिति एक महीना काम करेगी, सब महाराष्ट्र के डिस्ट्रिक्ट में सब काम करेगी।
हाँ। हाँ।
सबका छत्तीस छत्तीस जिले हैं, तो छत्तीस जिले का सब रिपोर्ट लेंगी और गवर्नमेंट के पास रखेगी और उस पर गवर्नमेंट विचार करेगी ये आ, ये ये अपात्र जो है इसका पात्र करना चाहिए, जो कम जगह दी है वो बढ़ के देना चाहिए, ऐसा सब आएगा एक महीने में गवर्नमेंट के पास सब आएगा।
जी। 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 इसीलिए छः महीने का आप लोगों ने एक बार अल्टीमेटम दिया है कि उसको मैं शायद अमल करने में उसको छः महीने लग सकता है।
हाँ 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 छः महीने, हाँ छः महीने लग सकता है। एक महीने में सब रिपोर्ट आएगा और बाद रिपोर्ट में उस उस पर अमल होना चालू होगा। और हमने कहा है कि पाँच छः, वो तो तीन महीने बोल रहे थे, हमने बोला छः महीने लो, लेकिन एक बार सब फाइनल कर दो।
हाँ। अच्छा, ये बताइए कि आज एक दुखद खबर भी सामने आई कि एक किसान जो मोर्चे में शामिल थे जाधव, उनकी मौत हो गई, तो वो भी एक क्या वजह रही है?
हाँ हाँ हाँ
क्योंकि किसान धूप में चल रहे हैं, रह रहे हैं, तो तबीयत खराब हो रही है।
हाँ अभी आ, एक किसान थे पुंडलिक जाधव करके दिंडोरी के, तो अभी वो चलते चलते तब बहुत थक भी गए थे और उनका उम्र भी पचास के ऊपर था।
जी। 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 जी।
तो यहाँ अभी पोस्टमार्टम की रिपोर्ट में ऐसा क्लियर हो गया कि अभी उनको अटैक आया था।
जी, अच्छा।
तो अभी ये जो आप देख रहे हैं किसान को एक अटैक आने के वजह से वो मर गए, कई किसानों का फ्रैक्चर हो गए, चलते चलते पैर फट गए, ये जो सब अभी आप दिख रहा है, तो ये जो उसके पीछे है वो सब जवाबदार वो गवर्नमेंट में है।
हम्म। हम्म।
गवर्नमेंट पहले से ऐसा काम करती तो आज ये नौबत किसानों पे नहीं आती पैदल चलने चलने की।
जी। जी।
और ये जो एक किसान का अभी यहाँ डेथ हो गया, वो नौबत नहीं आती जो किसान गवर्नमेंट अच्छा काम करती तो।
तो मोर्चा समाप्त करने का, आंदोलन समाप्त करने की एक वजह वो भी है कि किसानों के जान मौत हो सकती है या फिर उन्हें तकलीफ बढ़ रही थी।
नहीं, ये लॉन्ग मार्च ख़त्म करने की वो वजह नहीं है। हम तो बोले थे आ, मतलब रास्ते में कुछ भी हो जाए, मौत हो जाए, कोई फ्रैक्चर हो जाए, मोर्चा रुकेगा नहीं, ये जो हमारी मांग है वो लेके ही जाएंगे, ऐसा था। ये आ, मौत की वजह से या कोई कुछ फ्रैक्चर हो गया, बीमार हो गया, उसके वजह से मोर्चा ये अभी ख़त्म नहीं किया।
लेकिन उनके परिवार को कुछ मुआवजा देने की घोषणा की गई थी।
हाँ, तो उनके परिवार को जो अभी किसान की मौत हो गई उनको सीएम की तरफ से पाँच लाख रुपए और हमारा मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पक्ष के माध्यम से हम अभी किसान हम हम भी करेंगे और किसान सब है उनके पास जाएंगे और दस सौ रुपये, दो सौ, पाँच सौ रुपये ऐसा करके हम भी मदद करेंगे उनको।
जी जी अच्छा जी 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 धन्यवाद। तो ये एक बड़ी बात है कि जो आंदोलन जो शुरू हुआ था किसानों का, दिंडोरी से चला था, वो यहाँ वासिंद पे रुका था। इंतजार हो रहा था कि सरकार ने जो वादे किए हैं, बातचीत में जो बातें मान ली गई है, उसको अमल में अगर लाती है तब आंदोलन वापस होगा, वरना किसान फिर से यहाँ से मुंबई की तरफ मार्च करेंगे। लेकिन सरकार के अधिकारियों ने आज गांव तक पहुंचना शुरू कर दिया, बीडीओ, तलाटी सभी गांव तक पहुंचने लगे। गांव से खबर आई तो जो आंदोलनकारी हैं उनका कहना है कि इसीलिए ये जो मोर्चा था, आंदोलन था किसानों का, फिलहाल स्थगित कर दिया गया है। और हम देख रहे हैं कि ये मैदान जहां पर किसान बड़ी संख्या में डटे हुए थे, हज़ारों की संख्या में डटे हुए थे, वो अब खाली हो चुका है। सभी किसान यहाँ से वापस अपने घर, अपने घरों की तरफ लौट चुके हैं। बस एक बात और उन्हें जो इस है और उनकी तरफ से कहा गया है कि क्रियान्वयन शुरू तो हो गया है, लेकिन जो और भी कई मांगे हैं जिनमें थोड़ा वक्त लग सकता है, तो छः महीने वो इंतज़ार करेंगे और छः महीने में अगर वो बातें भी पूरी नहीं हुई तो फिर से एक बार किसान मुंबई की तरफ कूच करेंगे। वाशिंद से कैमरामैन संजय मंडल साथ Sunil Singh, NDTV India के लिए।